नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with kl sir में। दोस्तों, आज फिर आपके लिए लेकर आया हूं विशेषण शब्दों के टेस्ट। इस टेस्ट में 20 प्रश्न होंगे जो पिछली कई प्रतियोगी परीक्षाओं में आ चुके हैं। तो एक तरह से ये वीडियो एग्जाम रिव्यू है, तो वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वीडियो का आखिर में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके इस टेस्ट में कितने सही हुए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है, इनमें से किस वर्ग में सभी विशेषण संज्ञा शब्दों से बने हैं? भारतीय, दर्शनीय, आलसी, रक्षक, पैतृक, कमाऊ, सुंदर, शीतल, कैसा, वैसा, सुरीला, स्वर्गीय। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, भारतीय, दर्शनीय, आलसी। दोस्तों, इसमें जो तीनों शब्द है ये तीनों संज्ञा से बने हैं। भारत संज्ञा है, दर्शन संज्ञा है और आलस संज्ञा है। इन संज्ञा से बने विशेषण है पहले विकल्प में। इसमें जो रक्षक है ये क्रिया से बना है, वैसे ही इसमें भी संज्ञा से नहीं है पूरे, इसमें भी पूरे संज्ञा से नहीं है। तो जो पहला ऑप्शन है इसमें तीनों संज्ञा से बने हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संज्ञा से बना विशेषण नहीं है? धार्मिक, लिखित, रोगी, रूपवान। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, लिखित। दोस्तों, जो लिखित शब्द है ये संज्ञा से नहीं बनकर के क्रिया से बना है। जो लिखना क्रिया है, लिख धातु है, उससे बना है। तो यहाँ पर विकल्प नंबर दो सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, आदर शब्द से विशेषण बनेगा आदरकारी, आदरपूर्वक, आदरणीय, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, आदरणीय। दोस्तों, आदर शब्द से जो विशेषण बनेगा वो आदरणीय बनेगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, चार गज मलमल में कौन सा विशेषण है? संख्यावाचक, गुणवाचक, परिमाण बोधक, सार्वनामिक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, परिमाण बोधक। दोस्तों, यहाँ पर चार गज जो है, गज जो है वो परिमाण सूचक है, इसलिए यहाँ पर परिमाण बोधक विशेषण आएगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, दुबई कितना सुंदर देश है? रेखांकित पद है प्रविशेषण, संख्यावाची विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और विधेय विशेषण। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, विधेय विशेषण। दोस्तों, जो सुंदर देश है, सुंदर जो शब्द है, ये विधेय विशेषण है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, पुस्तकीय ज्ञान से व्यावहारिक ज्ञान अधिक प्रमाणिक होता है, पुस्तक होता है। अब इसमें विशेषण छांटने हैं तो पुस्तकीय एवं व्यावहारिक, पुस्तकीय व्यावहारिक और प्रामाणिक ज्ञान एवं अधिक प्रामाणिक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, पुस्तकीय व्यावहारिक और प्रामाणिक। इसमें पुस्तकीय, व्यावहारिक और प्रामाणिक तीन विशेषण है, तो ये विकल्प नंबर दो में सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, इनमें से कौन सा गुणवाचक विशेषण से संबंधित वाक्य नहीं है? वह गधा भागा जा रहा है, रवि उद्दंड लड़का है, मृदुला की वाणी है, मृदुवाणी है और जोगेंद्र पंजाबी गीत गाता है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, वह गधा भागा जा रहा है। दोस्तों, ये जो है विकल्प नंबर एक, ये गुणवाचक विशेषण से संबंधित वाक्य नहीं है, जबकि उद्दंड लड़का, मृदुवाणी और पंजाबी गीत ये जो है ये गुणवाचक विशेषण है इनमें, तो पहला विकल्प अपना सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, इंद्रिय का विशेषण शब्द है इंद्रिय, इंद्रिक, ऐन्द्री, ऐन्द्रिय। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, ऐन्द्रिय। दोस्तों, इंद्रिय का विशेषण बनेगा ऐन्द्रिय। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, एक visheshan shabd नहीं है, लजीला, लाडला, लांछन, लापता। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, लांछन। दोस्तों, यहाँ पर जो लांछन शब्द है ये विशेषण नहीं होकर के संज्ञा है और अपन से पूछा visheshan shabd नहीं है, तो विकल्प नंबर तीन सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, युद्ध देखकर अशोक का कठोर हृदय मोम जैसा पिघल गया, वाक्य में विशेष्य है कठोर, अशोक, हृदय, मोम। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, हृदय। दोस्तों, यहाँ जो हृदय है ये विशेष्य है और कठोर विशेषण है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से एक visheshan shabd है लाघव, महत्व, लघुता, महत्व। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न में लाघव शब्द जो है विकल्प नंबर एक में ये visheshan shabd है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, भोले बालक ने क्रूर डाकू के कठोर हृदय में कोमल भावना जगा दी, वाक्य में कितने विशेष्य है? चार, तीन, दो, छह। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, चार। दोस्तों, इस वाक्य में चार विशेष्य है, बालक एक, डाकू दो, हृदय तीन और भावना चार विशेष्य है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, उत्कर्ष एक कुशाग्र विद्यार्थी है, यहाँ कुशाग्र कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक, संख्यावाचक, गुणवाचक, परिमाण बोधक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, गुणवाचक। दोस्तों, यहाँ पर जो कुशाग्र शब्द है ये विद्यार्थी का गुण बता रहा है, इसलिए ये गुणवाचक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, संज्ञा से निर्मित विशेषण नहीं है, हंसोड़, धनी, बुद्धिमान, इमारती। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, हंसोड़। दोस्तों, यहाँ पर जो हंसोड़ शब्द है वो संज्ञा से न बनकर के क्रिया से बना है, हंसना, जो हंसना क्रिया है उससे बना है, हंस धातु, हंसना क्रिया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, इनमें से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? लालची, धार्मिक, चचेरा, बाहरी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, बाहरी। दोस्तों, यहाँ पर जो बाहरी शब्द है, बाहर शब्द है, वो क्रिया विशेषण है, तो उस हिसाब से ये संज्ञा से नहीं बना है, तो अपना उत्तर विकल्प नंबर चार सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? भयंकर, शुभंकर, रुचिकर, लाभकर। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, शुभंकर। दोस्तों, जो शुभम कर शब्द है ये संज्ञा से न बनकर के शुभ जो है विशेषण उससे बना है, विशेषण से बना है, जबकि भयंकर, रुचिकर और लाभकर संज्ञा से बना है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, संगीत से विशेषण शब्द बनेगा, संगीत वाला, संगीतवान, संगीता और संगीतज्ञ। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, संगीतज्ञ। दोस्तों, संगीत से विशेषण बनेगा संगीतज्ञ। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अठारह, किस क्रम में अनिश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण नहीं है? मुझे कोई पुस्तक दे दीजिए, किसी ने उसे धमकाया, वह बहुत समझदार है, दाल में कुछ काला है। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, वह बहुत समझदार है। यहाँ पर पहला, दूसरा और चौथे विकल्प में सार्वनामिक विशेषण है, अनिश्चयवाचक सार्वनामिक विशेषण, जबकि यहाँ पर जो सर्वनाम है इसका विशेषण के रूप में प्रयोग नहीं हो रहा है, इसलिए यहाँ पर अपना विकल्प नंबर तीन सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, गर्म दूध पीना लाभदायक होता है, वाक्य में कौन सा विशेषण है? संख्यावाचक, गुणवाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, गुणवाचक विशेषण। दोस्तों, यहाँ पर जो गर्म है, दूध कैसा है? गर्म है, तो यहाँ पर गुणवाचक विशेषण है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला और आखिरी बीसवां प्रश्न, उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और करें ताकि सभी मित्रों को इसका फायदा मिल सके। दोस्तों, बीसवां प्रश्न है, संज्ञा से निर्मित विशेषण है रक्षणीय, तृप्त, कृपालु, खाद्य। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, कृपालु। दोस्तों, यहाँ पर कृपा शब्द जो है, कृपा संज्ञा है और उससे कृपालु बना है। तो रक्षणीय जो रक्षा करना क्रिया से बना है, तृप्त और खाद्य ये विशेषण नहीं है, तो अपने विकल्प नंबर तीन सही है। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलता है जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।